हेलो माई दियर स्टूडेंट बेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को बताऊंगा चैपिटर सेबन नियंत्र एवं समन्नों का प्रस्णियों मुत्तर यह हमारा पार्ट टू वीडियो है माने पार्ट वन आलेडी अपलोड कर दिया है जाके देख सकते हैं और जो प्रक्रम का माने चार पार्ट अपलोड कर दिया है प्रस्णियों मुत्तर का उसे आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं ठीक है यंसी इर टी बुक का एंसर का प्लेलिस्ट में आप देख सकते है फ्रेंच मैं आप लोगों को बताऊंगा इसमें part two नियंत्रन एवं समन्नोय के प्रस्णियों मित्तर यह दोस्तों सभी प्रस्ण आपके NCEIT बुक से हैं जो आपके प्रस्ण है NCEIT बुक से हैं यह आपके board exam के लिए भी important है और competitive exam के लिए बहुत ही important है प्रतियोंगी प्रिच्छाओं के लिए आए हम इसमें देखेंगे केवल दो उत्तर ठीक है तो आए हम प्रस्ण नमबर first देखते हैं मेरु रज्जु आघात में किन संकेतों के आने में ब्योधान उत्पन करती है जो मेरु रज्जु आघात है उसमें कौन सी संकेत ऐसा है जिसे आने में ब्योधान उत्पन करता है तो हमें बताना है इसका answer यह आपके NCRT book में प्रस्ण दिया हुआ है आप देख सकते हैं अपने बगल में NCRT book रखके ध्यान से पढ़िए फिर देखे इसका उत्तर क्या है मेरु रज्जु आघात में प्रत्वर्ती किरिया में ब्योधान उत्पन करती है ठीक है इसका यही छोटा सा answer होगा आपके बोडिक्जा में दो नंबर में पूछा भी जा सकता है ध्यान से देखिए मेरु रज्जु आघात में प्रत्वर्ती किरिया में ब्योधान उत्पन करती है ठीक है समझ में आया मेरु रज्जु आघात में किन संकेतों के आने में ब्योधान उत्पन करती है किन संकेत को आने में जो मेरु रज्जु आघात है ब्योधान उत्पन करती है ठीक है तो आपको answer क्या बताना है मेर रजु आघात में प्रतिवर्ती किरिया में ब्याधान उत्पन करती है तो friends I hope कि आप लोग को ये question एवं इसका answer समझ में आ गया होगा आई ये हमें दूसरा question देखते हैं दूसरा question क्या है देखिए ध्यान से देखिए एक जीव में नियंतरन एवं समन्नोय के तंत्र की क्या बसकता होती है जैसे नियंतरन एवं समन्नोय आपका part है तो वही पूछ रहा है नियंतरन एवं समन्नोय की क्या बसकता होती है ये क्यों पाय जाता है इसे आप लोग को बताना है इस answer इसका answer बताना ठीक है जैसे जीव है जीव में नियंतर एवम समन्नों क्यों आउस से खोता है तो आईए हम इसका अंसर देखते हैं ठीक है बहु कोश्किये जीवों के कार सभी कोशिकाओं द्वारा किया जाता है जो बहु कोस्किये जीवों होते हैं उसमें सभी कार कोस्काओं द्वारा किया जाता है बहु कोस्किये जिसमें बहुत सारी कोस्काओं पाई जाती है अब उनमें बहुत सारी कोस्काओं पाई जाती है तो उसमें जो सभी कार है वो बहुत सारी कोशिकाई मिलकर कारिकू करती है ठीक है तो यह आपको बताना है कि बहुत कोशिकाई जीवों के कार सभी कोशिकाऊं द्वारा किये जाते हैं इन कोशिकाऊं को नियंतरित करने के लिए बहुत अवस्ता होती है इन कोशिका जो होती ह उन्हें नियंतरित करने की बहुत अवस्सक्ता होती है अगर कोई ब्यक्ति कार्य करता है उसे हम नियंतरित ना करेंगी यहां तक तुम्हें कार्य करना है तो क्या होगा नियंतरित नहीं कर पाऊगी वो ऐसे काम करता रहेगा इसी प्रकार से अगर हम कोशिका को नियंतरित ना करें तो वो कारे हमेशा करती रहेंगी तो इसलिए कोशिकाओं को नियंतरित करने की बहुत ही आवस्सकता होती है अब हम देखेंगे कोशिकाओं को नियंतरित कौन करता है तो जीवों में तंत्र का तंत्र, जो तंत्र का तंत्र होता है, nervous system, जिसे हम इंगलिस में कहते हैं, यह मैंने पढ़ा दिया है, जाके देख सकते हैं, तंत्र का तंत्र, नियंत्र एवं समन्नोय का कार करता है, हमारी सरी में जो तंत्र का तंत्र होती है, वही नियंत्र एवं सम कोई चीह समर्णोय सब्सक्राइब तो सभी कोछी काने सवतांत्र रूप से अपना कार्गें जो कोशिकाई होंगी स्वतंतर रूप से अपना कार करेंगी ना कोई इन्हें दियंतरित करेगा ना कुछ करेगा यह अपनी कार जो है स्वतंतर रूप से करती रहेंगी ठीक है तथा हमें इच्छा नुसार पढ़राम नहीं मिलेगा अगर हमारी इच्छा नुसार पढ़राम नह मिलेगा ठीक है जब कोशका स्वतंत्र होंगी तो वो कुछ भी कर सकती है कोई भी काल कर सकती है तो इसलिए हमें इच्छा उसार या इच्छित कार नहीं मिलेगा आईए हम दोबारा देखते हैं इस प्रस्ण को क्योंकि यह प्रस्ण थोड़ा लॉंग है और आप लोगों के बोड़िक जाम में पूछा भी जा सकता है ठीक है देखिए एक जीव में नियंतर एवं समन्वे के तंत्र की क्या अवसकता होती है ठीक है आईए हम इसे आप लोगों को डीपली समझा दें बहु कोशके जीवों के काल सभी कोशिकाओं द्वारा किया जाता है ठीक है कोशि अब लोगो am i hope के आप लोगो को ये दोनों समझ में आ गये होंगे दूस्तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही मैं आप लोग को अगला प्रशन अगले वीडियो में बताने वाला हूँ और अगर आप लोग को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और जो भी चैनल पे नए आये हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं कलाश तंत की लगारतार तैयारी करा रहा हूँ आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से तैयारी कर सकते हैं अगर 90 पलस पाना है तो बहुत ही अच्छी से तैयारी कीजिए और चनल को सब्सक्राइब कीजिए जो मैं नए वीडियो भूजी हूँ आपके पास सबसे पहले पहुचे तो फ्रेंड्स फिलार इस वीडियो में इतना है तब तक के लिए धन्यवाद